हेलो प्रेंट्स वेलकम टू प्येस सिद्डा के यूटूब चैनल पर एक बार फिट से आप सभी का हार्दिक स्वागत हैं दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं हम एक प्रेंट्रेंट के यूनिट सेवन के सिद्ड़ा से और यूिए को हैं जिसको बन रहा है का है और राए घर देखें ताकि वंपडो प्रोसेशिएर्ण से जो भी प्रेशन एक्जाम में बनने वाले हैं वो कुशन आप सही करतें और जिकने भी प्रेशन पहले बन चुके हैं उसी बैसिस पर हम सारा डेटा जो है आपके लिए लेकर आया है चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले कि खाद्य प्रसंसकरन है क्या तो दूस्तों खाद्य क्लिए क्लिए क्या कता है यह एक प्रकार की विधि है यह एक प्रकार की टैक्निक है ह। है तो इसको हम कैसे 되ंगे प्रोसेसिंग को या ख़ध्य करन को तो ख़ध्य प्रसेसर खरण जो है कि कुछ देखेंगे food processing को या खाध्य प्रसेंस करण को तो खाध्य प्रसेंस करण जो है एक एसी विध्यों का समू है जिसमें जो कच्छे पदार्थ होते हैं या अग्रिकल्चरल प्रोडेक्ट होते हैं उन सब को क्या किया जाता है कि खाने के लायक बनाया जाता है जितने भी फूड होते हैं जैसे कच्चे अपदार्थ होते हैं जो खेतों में जैसे कि मान लो आपकी फल है उसके अलावा जो फूड है तो वो सभी कच्चे फल होते हैं उन सभी को क्या करते हैं कि खाने के योग्य तैयार करते हैं और उत्प यह सब जो हैं उत्वाद होते हैं और लंबे समय तक ने उनको उपयोग में लाने के लिए तयार किया जाता है उसके अलावा उनको परिवहन यानि के ट्रांस्पोर्टेशन वे उनका अच्छे से कैसे इस परकार से उनको एसा तयार करने की विदी होती है उसी को हम कहाते हैं खाद्या प्रसंस करनफились प्रूड प्रोसेसिंग यानि कि भाजन को लंबे समय तक शुरक्षित रखने के लिए जिन विद्यों का प्रयोग करते हैं उन्हीं विद्यों का जो समु होता है उसी को फूड्परोसेसिंग कहते हैं जिसमें हैं फ्रूट्स याने के पलूट्स भी आग जाते हैं बोजन भी आगार्थ भी आगारत हैPR. तो यह सबी जो हैं इसी के अंतरगत आते हैं जैसे कि हम देखते हैं कि जो जैसे की आलू है तो आलू से snacks बनाया जा रहे हैं यह क्यों बनाया जा रहे हैं ताकि इनको लंबे समय तक जो है श्टोर कर सके और मार्केट में पहुचा सके इससे क्या होगा तो वह यह जो फैक्टरी जो कंपनी इसको बना रही हैं वो भी एक मोटा मुनापा कमाएगी और जिन किसानों के घरों में आलू सड़ जाते थे उन किसानों की जो आए हैं वो भी बढ़ जाएगी उसके अलावा इस कंपनी में बहुत सारे मजदूर काम करने होंगे तो उन मजदूरों को भी जो है एक आय मिलेगी यानि को जो है रोजगार मिलेगा और जो व्यक्ति इन आलू प्रृट्व घंडेऄ Haiti तो यहां पर क्या होँ रहा है कि इनका प्रसेंस करें अब सबसे पहले तो हम क्या करने हैं कि ऑक्शिप virtuous जो है उनको साभकर ने इस बहुतस करने तो पेकेजिंग करने दो पैकेजिंग करने कृण लफिर निम्य समय तक स्टैंच "- यह जो प्रोसेश करे पूरे किसे भी कमपनी जी और फोड प्रोसेसिंग करा थें तो आज तो आझ तींग में प्रोसेसिंग किसका इंपोटेंस क्या है क्या महत्व है किस वज़े से फूट प्रोसेसिंग जो है इंडिया में अगर हम देखें तो हंड्रेट परसेंट जो उत्पाद होते हैं जैसे कि अगर हम बात करें फल फोड यानिकी बहुजन या बहुज़पदार या खाद्यपदार जो होते हैं और सबजियां इनके उत्पादन में इंडिया जो है सेकेंड लार्जेस्ट कंट्री हैं वर्ल्ड में सबसे फर्ष्ट पर आता है चाइना अब चाइना कि अगर हम बात करें तो चाइना आपने यह बहुत अच्छा एरिया है बहुत अच्छा शेत्र है जहां पर क्या कर सकता है इंडिया कर सकता है और अगर हम देखें तो अपनी जो जीडीपी हैं उसमें लगबग 6% के आसपास योगदान है क्रशी शेत्रगा तो फूट प्रोसेसिंग के माध्यम से इस योगदान को हो गया कर सकते हैं और बढ़ा सकते हैं इसको डेवलप कर सकते हैं अब इससे क्या होता है क्या इंपोर्टेंस हो गया तो यह फदार्तों को खराब होने से बचाता है जब हम फूट प्रोसेसिंग कर लेते हैं वह लंबे समय तक खराब नहीं होते हैं यानि कि उनको खराब ह है वातावरेन का प्रवाव यानि की गेसिस का प्रवाव भी है उसके अलावा अगर हम देखें तो वहां पर जो शुक्ष्मजीव हैं गेहूं के पास में उनको भी रिमॉट नहीं किया गया है अब हम इनकी सौर्टिंग करते हैं जैसे फैक्टरीज होती हैं वहां पर ग्याह पैकिंग किया जा सके एक सब्सक्राइब करें लंबे समय तक खराब ना पहला जो इसका इंपोर्टेंस पहला जो इसका लाव ही वह अपने को समझ आ गया दूसरा जो बोज्यपदार्थ होते हैं उनमें पोशक तत्वों को बढ़ाने में भी इसका इंपोर्टेंस होता है जैसे मालों कि आप गेहूं है तो गेहूं से क्या बना रहे हैं फूड बना रहे हो अब बोजन बना रहे हैं तो इसका इसका इंपोर्टेंस होता है यह तो मैंने आपको बताई दिया हैं कि जैसे कि अभी हम 10% से भी कम हैं अगर इस 70% अगर चला जाएगा तो यह 66% से 60% जो हमारी GDP में योगदार किसानों का हो जाएगा या जो क्रशी शेत्र हैं उसका हो जाएगा तो इसका मतलब जो है किसानों की आई भी बढ़ेगी तो सर सरकार ने भी लक्ष रखा था कि किसानों की आई को दुगना करना है 2022 तक जो हाला कि इस लक्ष में सरकार जो है सफल नहीं हुई है रिजन है कि फूट प्रोसेसिंग जो है जिस लेवल पर पहुचने थी वहां पर नहीं पहुची है उसके अलावा एक और इसका लाव है या कि आश्पाद जो हैं फूट प्रोसेसिंग से समभनित यूनिट से या चौनिया या विभी करना चाहते हैं तो रोजगार भी इससे बढ़ेंगे उसके अलावा निरियाद आई को बढ़ावा मिलेगा जिन चीजों को हम इंडिया में खतम कर देते हैं खराब हुजाती है फ विजेशों में निर्याद कर सकते हैं जब विदेशों में निर्याद करेंगे तो निर्याद से हमें आई मिलेगी यानि कि निर्याद आये जो है वो क्या हो जाएगी बढ़ जाएगी तो यह सारे benefits सें सारे importance एक सके food processing के I think अब आप लोगों को food processing क्या है उसका क्या इंपोर्टेंस से यह समझ में आ गई होगी दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो आप लोगों को तो लाइक तो कर दो भी है ना अपने दोस्तों को शेयर भी कर देना वीडियो के अंत में उसके साथ साथ पी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना ज चलो उसके बाद अगर हम बात करें तो इससे संबंदित यानिकी फूट प्रोसेसिंग जो हैं से संबंदित कौन-कौन सी इंडस्ट्रीज है ठीक है खार्थी प्रत्षंद करना से संबंदित तो एक तो हैं बेकरी उद्ध्योग जहां पर क्या किया जाता है जैसे कि बेकरी जिसे बेकर्इकर से भी आगर रोटी बनातो हो जाती है जब कि यह चीज़या है महीने चलती रहती है इसके रिजन क्या है कि बेकरी में इसको इसको जो है process किया जाता है फरकाध्य का इसलिए यह उद्योग भी किस संबंदित है बेकरी उद्योग तो यह फूट प्रोसेसिंग से संबंदित है रेडी इट फूट यानि कि ताजा जो खाने के लिए फूट होता है उसमें भी ऐसा करते हैं जिसको हम फास्ट फूट कहा सकते हैं वेबरेजेज खाज्यानों की पिसाई यह तो वी देशोह निर्यात कि लिए और जिसको फैक पेए अ मुँद ता बेचा जाता है दही होता है गी होता है जो लंबे समय तक बचे रहता है तो जितने भी डॉयरी प्रोडक्ट्स होते हैं और इनके और भी जो सह उत्पाद है वो सभी इसी में आते हैं बीयर और एलकोहलिक पैपदार जो होता है वो भी फूट प्रोसेसिंग यूनिट के अंतरगत ही आते हैं उसके अलावा दुगद और दुगद निर्मित उत्पाद अनाच का प्रसंस करन उसके अलावा नमकिन जितने भी होते हैं वो भी इसी से बनते हैं इसनेक्स टीप्स बिस्कूट नूडल्स और इंसेट नूडल्स एडिबल नर्ट प्रसंस करन और पैकेजिंग जड़दा पान मसाला उद्योग डाइविटिक फूड और मसाला उद्योग तो ये सारे उद्योग किस से संबंदित हैं तो ये सभी food processing से या खाध्य presence करण से ही संबंदित है उसके बाद अगर हम देखें तो सरकार ने food processing को बढ़ाने के लिए जिसे मैंने अभी बताया थोड़ी देर पहले कि 6% GDP जो है उसमें योगदाने करशिका यानि कि 94% सेवा शे उसके माद्यम से क्या कर सकते हैं तो food processing को बढ़ा कर किसानों की आय बढ़ा सकते हैं और GDP में किसानों का या करसी शेत्र का योगधान बढ़ा सकते हैं उसका एक ही तरीका है फुड processing तो 2015 में सबसे-पहले सरकार ने किया प्रात्मिक्ता प्राप्त शेत्र जिसको शेत्र रेंड पी एस एल कहते हैं उनके मांदंडों के तहत क्रशी गतिविधी के रूप में खाद्य और क्रशी आधारित प्रसंसकरण इकायो और शीद स्रंखला को जो है शामिल किया है जिससे उनको डारेक्ली पी एस एल के मा जाए और उससे वो अपने प्रोड़क्ट को क्या कर सके तो उसकी प्रोसेसिंग कर सके उसको मार्केट में ला सके तो किसान भी यहां पर जो है उज्ञमी बन सकते हैं और 2015 में इस योजना के शुरुआत हुई उसके बाद मेगा फुट पार्क यानि कि बहुत सारे शेत्रों म में मेगा फुट पार्क एम एफपी में प्रसंस करन इकाईयों की स्थापना में निवेश के लिए किफायती रीन प्रदान करने के लिए राश्ट्री क्रशी और ग्रामेन विकास बैंक जिसको हम कहते हैं नाबाट उसके साथ 2000 करोड रुपे का विशेश खाद्य प्रसंस क को बढ़ाया जा सके तो पी एसल और दुसरा नाबाट के माध्यम से एम एपी के साथ जो है एक विशेश प्रकार का खाज्य प्रसंस करन कोश इस्तापित किया गया है जिससे लोगों को जो है आसानी से लोन मिल जाए और लोग क्या कर सके तो अपने फूट प्रोसेसिंग उसको शुरू कर सकते हैं उसके बाद अगर हम देखते हैं कि जो फूट प्रोसेसिंग होती है उसमें क्या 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 किये जाते हैं कौन-कौन से सिद्धान थे उसके बारे में अब हमें देखना है कि हम देख रहे हैं कि फूट प्रोसेसिंग हो जाती अब फूट प्रोसेस सबसे पहले जो सुक्ष्म जेविक अब घटन है उसको रोकना होता और उसको विलम्बित सुक्ष्मजीव करना होता है तो सूक्ष्मजीव दि denen इसको क्या करती है या आप बिनाते और रोटी बनाते हैं अब उस रोटी को क्या करते हैं दिरे दिरे खराब करने के काम करते हैं तो यह किस वाज़े से हो रहा है ह Starbucks सबसे पहले क्या करना पड़ता है कि जो बोज्य पदार थे उनमें जो शुक्ष्मजीव होते हैं जो उनका अभघटन करने का काम करते हैं अलाकि यह पुर्ण रूप से कभी नहीं रोक सकते बिलकुल खतम नहीं कर सकते हैं बट क्या कर सकते हैं कि इसको विलंबित कर सकते हैं कुछ समय के लिए कि वो डायरेक्टलि इसके उपड़ प्रक्विया न सकते हैं तो वो हम देखने वाले दूसरा होता है बोजन के स्व अब गटन को रोकना या विलमबित करना या निकि बोजन जो यह अपने आपको करने लगता है खराब करने लगता है एक समय के बाद तो उसको रोकने के लिए उसको विलमबित करने के लिए क्या क्या कर सकते हैं उन वीदियों के बारे मिंए जैसे की कुछ Chemicals मिला कर उस भोजन को आपस में कि्रिया करने से रोख सकते सकते हैं जब वो आपस में कि्रिया करने से रूख जाएगा तो वो सड़ेगा ने ठीक है तीसरा होता है जो होते हैं जो जानवर होते हैं यानत्रिकारण से सती की रोकताम करना जैसे जो कीढ़े लग जाते हैं भोजन से करनाहाये जब उसमें कोई सुरक्षा आवरण नहीं होगा हैों डेक फल है अब फल में केड़े पढ़ रहा यंग पढ़ रहा है Su उसको कुछ chemicals में नहीं डुगाया है यह चानवर ना तो जानवर भी इसको खराब करते हैं यांत्री कारण कुछ मशिन्ट्री कारण से भी बहुजन को शती पहुश सकती है तो इन से भी रोगताम करने के आवशकता हैं तो इन तो सबसे पहले होता है शुक्षम जिवो को बाहर रख कर जिससे कहते है अपूतीता या निरोध तमठे कछ दूसरा होता है insanlar मकर च्छानना या फिल्ट्रेमर कर अब यह process कैसे होती हैं जिसको में कहते है निरोधिया अपूटीता ऐसे piece जो है यह कैसा होता है जिसले हैं सेट इसप्रकार से पूरा तो नहीं बना पाऊंगा बट ह इस इसे मानलो savings है अब सेब के आसपास क्या होता है कवर होता है यह कवर क्या करता है यह निरोध का काम करते है और पुतीता का काम करता है जिससे शुक्ष्मजीव तो होते हैं बड़ इस कवर के बाहर होते हैं तो सुख्ष्माजीओं को बाहर कैसे रख सकते हैं कवरिंग करके क्या कर सकते हैं कवरिंग करके पेकेजिंग करके हम जो हैं सुख्ष्माजीओं को बाहर रख सकते हैं जिसकी वज़ेसे वह food के पास नहीं प्रसक्ते हैं और food के साथ क्रिया नहीं कर सकते हैं यह food को सडा नहीं सकते हैं दिये हैं जी से Saft होती है तो चिप्स को पेट किया जाता हूँ जाती है अब punishing में एक और ये होता है जब food packaging की जाती है तो उसमें nitrogen इसका रिजन होता है कि बोजन जो ऑक्सिजन के साथ किरिया करके ऑक्सिडेशन की प्रोसेस जो हो जाती है और उससे बोजन खराब हो जाता है नाइट्रोजन अक्री एस होती है जो फूट पेकेजिंग में प्रयोग की जाती है और यह वाला प्रेश्ण भी MPPSC में पूछा ज करना होता है अब उत्षिता करनी होती है जिससे क्या हो जाए कि शुख्ष्माजिवोν की भोजन के पास नहीं पहुछ सकते हैं इससे उनको दूर कर सकते हैं इना डेरी प्रोडक्ट होते हैं उनस सब में हम क्या कर सकते हैं कि शुक्षम जीवों को चान कर, filtration की जो process होती है, उसके माध्यम से उनको अलग कर सकते हैं, जैसे कि दूद को चननी में चान रहे हैं, तो जितने छोटे छोटे शुक्षम जीवों के, वो दूद से क्या हो जाइंगे, अलग हो जाइंगे, तो उनकी व्रद्धी और गतिविदी में कैसे बादा डाल सकते हैं तो उनको सुक्ष्मजीवों को जीवित रहने के लिए उनको जीवित रहने के लिए उक्सिजन गेस क्या वशकता होती है तो हम ऐसा कर सकते हैं कि वहां से जहां पर फूट रखा हुआ है वहां से ओक्सिजन गेसी रिमूव कर दें जिसके वज़े से क्या हो जाएगा शुक्ष्मजीवों की व्रद्धी रुख जाएगी उनकी गतिविदी रुख जाएगी और अवाईवी इस्तती बन जाएगी जब अव आई भी इस्तिती बन जाएगी तो इसमें क्या होगा कि सुक्षमजी व्रद्धी नहीं कर सकते हैं तो व्रद्धी नहीं कर सकते हैं तो वो क्या हो जाएंगे मर जाएंगे उनकी गतिविदी खतम हो जाएगी जिससे क्या होगा तो जिससे यह हो जाएगा कि food जो है बच जाएगा सुक्ष में जिवो के अब गटन से तो इसमें क्या कर सकते हैं तो इसमें एक तो packaging जिसमें बता रहा हूँ आपको कि nitrogen मिला दो या oxygen खतम कर दो जैसे कि आप chips खरीद कर लाते हैं या कोई भी snacks खरीद कर लाते हैं कोई भी packaging food खरीद कर लाते हैं अगर उ पुला चोड़त होगे तो oxygen मिल जाएगी oxygen मिल जाएगी तो शुक्ष मजीव अपनी गतिविदी करने लगेंगे और बोजन को खराब करने लगेंगे nitrogen होगी तो यहांबर शुक्ष मजीव तो होंगे बट वो गतिविदी नहीं कर सकते हैं जिसके वज़े से फूट जो है ल करनेके लि 되면 हो जैसे पानी को भी गर्म करके साब किया सकता है दोध को बीघर म करके अध्या संपर्ग में लाकर या निमनत अपमान निमने तापमान या उच्छ तापमान जैसे कि जो फ्रीजर होता है जो फ्रीज होता है उसके अंदर भी वोजन खराब नहीं होता उसका रीजन होता है कि जो सुक्ष में जी होते हैं वो पांच डिगरी से 30 डिगरी का जो टेंपरेचर होता है इसके बीच में ज्यादा जो है मर जाएंगे और जब वो मर जाएंगे तो यहां पर हम का गर सकते हैं बोजन को बचा सकते हैं तो शुक्षमा जिवों को मार कर भी जो हम अब घटन जो हैं उसको रोक सकते हैं तो आई थिंक यह जो चार अलग-अलग तरीके हैं जिसमें हम बोजन को शुक्ष्मजीओं से बचाते हैं या शुक्ष्मजीओं का अबगटन से रोकताम करते हैं तो वो आपको समझ में आ गया होगा अब हम देखते हैं स्वअबगटन यानि कि बोजन जो है खुद ही सड़ने लगता है ठीक है? तो उसको रोकने के लिए हमें क्या करने पड़ते हैं कुछ केमिकल्स होते हैं वो फूड के अंदर मिलाने पड़ते हैं केमिकल्स हैने कुछ पदार्थ होते हैं उनको मिलाना पड़ता है और उनको मिलाने के बाद जो हैं सवअबगटन को रोक सकते हैं तो सबसे पहले बोजन के अंदर जो एंजाइम होते हैं उनको नश्ट या निश्करी करके यानि के ब्लांचिंग की जो प्रोसेस होती है उसके माध्यम से हम फूट को सड़ने से बचा सकते हैं या अब गटन से बचा सकते हैं तो जैसे की उधारन के तोर पर एक फल ले लो त करते हैं के उस फल को सडाने के लिए कारी करते हैं जैसे कि कच्चा तो पड़ा ही गारते हैं निजिए करते हैं जिसकी हैं जिसके जान cens इंदर मैं उनको क्या किया करना पड़ेगा उसके लिए Blanching की प्रोशेस होुती है इसके बारे में हम जानते हैं दूसरा गे रेंजयमी राशायनिक प्रतिकलियों कि रोकताम में देरी जिसको Antioxydent कहते हैं इसमें कुछ chemical जो हम मिलाते हैं तो ब्लांचिंग क्या होती है तो छोटी अवदी के लिए जो डिब्बा बंदी है उसमें फलो और सब्जियों को सबसे पहले उबलते पानी या भाप से उपचार के तुरंत बात थंडा करने को ब्लांचिंग कहते हैं जिसकी वज़े से उनके जो एंजाइम होते हैं वो क्या हो जैसे कि हमने क्या किया कि कोई भी सब्जी कोई भी फल लिया उसको बंद करना है ज्यादा समय के लिए तो नहीं हो सकता कम समय के लिए बट क्या करना है उनको उबलते पानी में डालो फिर बाहर निकालो ठंडा करो ठंडा करने के बाद उनको पैक कर दो तो यह जो प्रोसे एक्सीडेशन की प्रोसेस होती है उसको रोकने का काम करते हैं उसमें कुछ प्रोसेस कर दो जैसे में आक्सीडेशन की नहीं होगी ते जैसे गेलस नाम का पदार्थ उसको रोकने के लिए जो हम इसका प्रियोग कर सकते हैं एसकार्बिक एस्रिट जो होता है उसको मिलाकर हम फलों के रस को खटे फल का तेल जो होता है उसको शराब को बीयर को आदी को क्या कर सकते हैं बचा सकते हैं लेक्टिक एसीट का प्रयोग करके हम प्रसंसक्रत फल को और सबजीयों को डिबा बन फल को क्या कर सकते हैं आज की विडियो में हमने देखा कि food processing होती क्या है उसका क्या importance है सरकार की क्या-क्या नितिया है food processing के लिए और खाद्य परिरक्षन हम कैसे कर सकते हैं कौन-कौन से तरीके होते हैं क्या-क्या उसमें करना पड़ता है उम्मित करता हूँ दोस्तो वीडियो जो है आपको अच्छा लगाओ वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक जरूर कर अपने दोस्तों में शेर करें प्येस एड्डा के यूट्यूब चैनल को सस्क्राइब जरूर करें साथी साथ दोस्तो अगर आप MPPSC की complete preparation प्रिमेव कोश्ट करना चाते हैं तो वर्तम अभी जो है आप प्लेइ स्टोर पर जाकर प्येस एड्डा का एफ डाउनलूड करें महाँबर आपको MPPSC prelims और MPPSC mains की पूरी preparation करने के लिए कोई भी फेस या कोई भी charges नहीं देना पड़ेगा Thank you for watching quality means PSC एड्डा